हो गई चुनावी महासमर की घोशना उनने सप्रैल से कब और कहा होंगे एलेक्शन यहां जाने पूरा शड्डियूल लोगसभा चुनाव दोहजार चुनावी का बिगुल बजग गया है निर्वाचन आयोग ने आज दोपहर प्रेस कांफरेंस कर चुनाव की तारिखों का एलान किया मुख्य चुनाव आयोगत राजीव कुमार ने बताया कि इस बार के लोगसभा चुनाव साथ चरणों में कराए जाएंगे उन्होंने ये भी बताया कि चुनाव को लेकर सभी तैयारियां पूरी हो चुकी है इसके अलावा पोलिंग बूथों पर सकत सुरक्षा व्यवस्था के इंतिजाम किये गए है उन्नेस अप्रेल से शुरू होंगे चुनाव इस बार लोगसभा चुनाव साथ चरणों में होंगे चुनाओ आयुक्त ने कहा कि इस बार 19 अप्रेल को लोग सभा चुनाओ शुरू होंगे और 4 जून को नतीजे आएंगे 7 चरण इस प्रकार होंगे पहला चरण 19 अप्रेल, दूसरा चरण 26 अप्रेल, तीसरा चरण 7 मई, 4 चरण 13 मई, 5 वा चरण 20 मई, 6 चरण 25 मई, 7 चरण 1 जून, नतीजे 4 जून चार राजियों में विधान सभा चुनाओ आम चुनाओ के साथ चार राजियों में विधान सभा चुनाओ भी होंगे आंदर प्रदेश में 13 मई को चुनाओ होंगे सिक्किम और अरुणांचल में 19 अप्रेल को वोटिंग औरीसा में मद्दान साथ चर्णों में होंगे चुनाओ 26 विधान सभाओं में होंगे उपचुनाओ हरियाना हिमाचल जारखंड और यूपी समेट 26 विधान सभाओं में उपचुनाओ होंगे इस बार 97 करोड वोटर्स मुखे चुनाओ आयुकत राजीव कुमार ने कहा कि देश में 96.8 करोड वोटर्स हैं और 10 लाग से ज्यादा बूथ वोटिंग के लिए होंगे राजीव कुमार ने कहा कि हमारे देश के चुनाओ पर पूरी दुनिया की नजर होगी उन्होंने कहा कि इस बार 1.8 करोड मददाता पहली बार वोट करेंगे और को लिए किस दशमलो 5 करोड यूआ वोटर्स होंगे पुरुश मददाताओं की संख्या 49.7 करोड है इस बार 85 साल से उपर के वोटर घर से वोट दे सकते हैं चुनाओ आयुक्त ने बताया कि महिला वोटर्स की संख्या में इजाफा हुआ है कई शेत्रों में तो महिला वोटर्स की संख्या पुरुशों से ज्यादा है वहीं इस बार 85 लाख फर्स टाइम महिला वोटर्स होंगे हर जिले में एक control room होगा चुनाव का एक पर्व اور देश का गर्व चुनाव आयुकत ने कहा कि भारत में चुनाव एक पर्व और देश का गर्व है उन्होंने कहा कि हमारी टीम चुनाव के लिए तैयार है